तो दोस्तों आज की वीडियो है वो होने वाली है टोर पे। तो टोर ब्राउज़र क्या है और उसका बेनिफिट क्या है उन सब के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं टोर की जो फुल फॉर्म है वो होता है द अनियन राउटर। और tor browser का जो मेन फंक्शनैलिटी है वो ये है कि ये आपकी आइडेंटिटी को हाइड रखता है। आपकी आइडेंटिटी यानी कि आपका आईपी एड्रेस। तो जब भी आप ब्राउज़ करते हैं किसी वेबसाइट वगैरह पे तो वो आपका आईपी एड्रेस कैप्चर कर लेते हैं, लेकिन टोर यूज़ कर, करने से आपका जो ओरिजिनल आईपी एड्रेस है वो हमेशा हिडन रहेगा। अगेन इसमें डिटेल में बात करेंगे कि वो हिडन कैसे रहता है, तो उसके लिए वीडियो को देखते रहिए। अब सबसे पहले बात करते हैं कुछ फीचर्स की जो टोर हमें प्रोवाइड करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपकी आईपी एड्रेस है वो आपकी हाइड रखता है, जिसकी वजह से आपको एनोनिमिटी मिलती है। उसके अलावा जो आपका डेटा है कम्प्लीटली इनक्रिप्टेड रहता है, सिक्योर कम्युनिकेशन होता है। और उसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि जो आप ब्लॉक्ड वेबसाइट वगैरह हैं वो यूज़ कर सकते हैं, यानी कि डार्क वेब वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी बात करते हैं कि इसको आप इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो इसको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। आपको सिर्फ जाना है W W W dot Tor project dot org slash download पे, और वहाँ जाने के बाद जो आपको अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से आपको जो है सॉफ्टवेयर वो डाउनलोड कर लेना है। और उसके बाद इंस्टॉलेशन के लिए सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन फॉलो कीजिए, ये बहुत ईजी है। अब बात करते हैं यार अगर इतने इसके बेनिफिट हैं तो लोग इसको यूज़ क्यों नहीं करते हैं। तो दोस्तों tor browser को यूज़ करने का अगर मैं सही बताऊं तो इतना ज़्यादा कोई बेनिफिट है नहीं। अगर आप एक जर्नलिस्ट नहीं हो या एक कोई विसल ब्लोअर नहीं हो जो कि ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो जिसको जिसकी वजह से आपको लगता है कि आप ख़तरे में पड़ सकते हो, अगर आपको कुछ इस टाइप की इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करनी है तो आपको अनोनिमस रहने का कोई रीज़न नहीं है। और अगर आप सोच रहे हो कि आप टोर वगैरह वेबसाइट पे जाके ट्विटर या फेसबुक वगैरह यूज़ करोगे और अनोनिमस रहोगे तो वैसा नहीं होता है। जो भी टोर ब्राउजिंग एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करता है वो तब तक ही अनोनिमस है, वो सिर्फ आपकी आईपी एड्रेस तक को ही अनोनिमस रख सकता है। लेकिन अगर आप कोई ऐसी वेबसाइट पे लॉगिन करते हो जो कि आपसे सारी आइडेंटिफिकेशन मांगता है, जैसे कि आपका नाम, address, date of birth and all, जो कि फेसबुक या ट्विटर या अदर सोशल मीडिया अकाउंट्स वगैरह मांगते हैं, तो उस केस में जो है आपकी एनोनिमिटी जो है वो नहीं रहती है, भले ही आप जो है tor browser क्यों ना यूज़ कर रहे हो। तो बेसिकली इसका यूज़ जो है वो बहुत ही लिमिटेड है। और उसके अलावा जो अगर मैं बात करूँ कि tor browser है वो बहुत स्लो होता है, तो उसका स्लो होने का जो रीज़न है वो ये है कि जब आप जो है लेट्स से अगर आपने कोई वेबसाइट खोलनी है या कोई ब्राउजिंग एक्सपीरियंस you know आप कर रहे हो, उस केस में क्या होता है कि आपका जो डायरेक्ट सोर्स टू डेस्टिनेशन है वो कनेक्शन नहीं बनता है। आपका जो कनेक्शन है वो जो है मल्टीपल जो टोर सर्वर्स है उसके थ्रू होता हुआ जाता है, जिसकी वजह से जो है आपकी आइडेंटिटी तो हिडन रहती है, लेकिन जो नंबर ऑफ़ हॉप्स है यानी कि नंबर ऑफ़ कनेक्शन है या नंबर ऑफ़ रूट्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से जो है आपका जो आपको जो ब्राउजिंग एक्सपीरियंस मिलता है वो बहुत ही स्लो मिलता है। उसके अलावा जो टोर पे आप जाके जो है वीडियो स्ट्रीमिंग या वेब स्ट्रीमिंग वगैरह नहीं कर सकते हैं। बहुत सी इनफैक्ट जो वीडियो स्ट्रीमिंग वेबसाइट वगैरह है वो टोर पे काफ़ी स्लो होती हैं। तो ये सब रीज़न है कि उसकी वजह से जो है टोर जो है जनरल पब्लिक उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करती। अब क्विकली बात करते हैं कि टोर काम कैसे करता है। तो टिपिकली दोस्तों होता क्या है, जब भी आप वेबसाइट एक्सेस करते हो तो आपका जो आईपी एड्रेस है वो जो है डेस्टिनेशन तक जाता है। उसकी वजह से आपका आईपी एड्रेस बड़े आसानी से कैप्चर कर सकते हैं और आपके आईपी एड्रेस से आपकी लोकेशन का बहुत ईजिली पता लगाया जा सकता है। अब टोर के केस में क्या होता है, जो आप सिमिलर वेबसाइट वगैरह जो आप एक्सेस करते हो यूजिंग tor browser तो उस केस में जो आपका आईपी एड्रेस है वो डायरेक्टली जो डेस्टिनेशन तक नहीं जाता है। आपका जो कनेक्शन है वो टोर क्लाइंट से होता हुआ entry guard middle relay servers और उसके बाद जो है एग्जिट रिले सर्वर, यानी कि ये जो पूरे का पूरा सर्वर जो है ये ये सारे टोर के सर्वर्स हैं, इनके थ्रू होता हुआ जाता है और फिर जो है डेस्टिनेशन पे जाके जो आपका कनेक्शन है वो रीच करता है। अगेन इसके बीच में हर सर्वर की अपनी एक अलग आईपी एड्रेस होती है और आपका जो आईपी एड्रेस है यानी कि जो आपका कनेक्शन है बेसिकली ये सारे नेटवर्क सर्वर्स के थ्रू होता हुआ जाता है, जिसकी वजह से आपका जो आपकी आइडेंटिटी जो है वो कम्प्लीटली हिडन रहती है। यानी कि जो डेस्टिनेशन को आईपी एड्रेस मिलेगा वो हमेशा आईपी एड्रेस मिलेगा एग्जिट रिले का, और किसी भी केस में जो आपकी ओरिजिनल आईपी एड्रेस है वो कभी भी डिस्क्लोज नहीं होगी। इसकी वजह से ये गारंटी करता है कि आप जो है कम्प्लीटली जो है अनोनिमस रहोगे। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे जो डार्क वेब को हम एक्सेस कर सकते हैं Tor browser यूज़ करके, और जो मिसकंसेप्शन है डार्क वेब को लेके उससे रिलेटेड बातें करेंगे और जो कुछ मिथ है उसको बर्स्ट करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में बताना कि वीडियो कैसी लगी। उसके अलावा कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में। ठीक है, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।